नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Kuch Baate Waate में स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज सुबह सुबह से दो घटनाएँ सोशल मीडिया में काफ़ी बढ़ चढ़ के चल रही हैं, ठीक है। एक घटना जो है NehaPublicSchool मुजफ्फरनगर से है और दूसरी घटना जो है वो है government higher secondary school Bani Kathua से है, ठीक है दोस्तों। एक घटना को उसको एकदम कम्युनल एंगल दे दिया गया है, ठीक है, और जो दूसरी घटना है उस पर चुप्पी साध के बैठ गए हैं, ठीक है ना। चलिए फिर मैं बताता हूँ कौन सी घटना पे चुप्पी साधी गई है और किस कौन सी घटना पे हंगामा मचाया गया है, उसको एक कम्युनल एंगल दिया गया है, ठीक है ना। वो घटना है NehaPublicSchool की। उसमें क्या है कि एक टीचर है तृप्ता त्यागी करके, ठीक है, वो अपाहिज है, हैंडीकैप्ड है, ठीक है, यानी कि मोस्टली वो अपने चेयर पे बैठ कर ही बच्चों को पढ़ाती है, ठीक है। वहाँ पे एक मुस्लिम बच्चा है, ठीक है, और वो बच्चा जो है उसको आ, अपने दूसरे जो स्टूडेंट्स है उससे उसको स्लैप करवाती है, ठीक है। तो इस घटना को क्या होता है, इस घटना को कम्युनल एंगल दिया जाता है और कहा जाता है कि देखिए किस तरह से एक hindu टीचर जो है, ठीक है, वो अपने एक मुस्लिम स्टूडेंट को दूसरे स्टूडेंट से पिटवा रही है, ठीक है। तो इसको कम्युनल एंगल देख के बड़े-बड़े लोग, ठीक है, मीडिया पर्सनालिटीज, लॉयर्स और पॉलिटिशियन सब इसमें कूद गए। शशि थरूर से ले लीजिए, कपिल सिब्बल ले लीजिए, साइमा ले लीजिए, ठीक है, राजदीप सरदेसाई ले लीजिए, ठीक है, कांग्रेस का ऑफिशियल हैंडल्स आप ले लीजिए, ठीक है, और फिर जो भी जहाँ पे भी आप देख रहा है आप इन सबको ले लीजिए, ठीक है ना। और इन लोगों ने एकदम कम्युनल एंगल बना दिया, इसमें दिखा दिया कि भाई देखिए भारत में मुसलमानों पर कितना अत्याचार किया जा रहा है, ठीक है। तो ये एक पहली घटना है, ठीक है। और इस घटना में क्या है कि सबसे बड़ी बात एक और चीज़ क्या है कि इस घटना के बारे में जो सोशल मीडिया पे पुलिस से क्लैरिफिकेशन आ गया है, ठीक है। पुलिस ने उसको क्लैरिफाई कर दिया कि ये कोई भी कम्युनल एंगल नहीं है। जिस बच्चे के जिस बच्चे की पिटाई की गई, ठीक है, उसके पिता ने कहा है कि इसमें कोई कम्युनल एंगल नहीं है, मैंने मैंने अपना बच्चा मेरा ठीक से नहीं पढ़ाई कर रहा था, तो मैंने मैडम को बोला मैडम थोड़ा इस पर स्ट्रिक्टनेस रखिएगा, ठीक है। ये भी आ गया, ठीक है। जिस व्यक्ति ने वो वीडियो शूट की है, ठीक है, वो व्यक्ति भी कह रहा है कि इसमें कोई कम्युनल एंगल नहीं है, ठीक है ना। वहाँ के जो लोकल्स हैं, ठीक है, वो लोकल्स सिरे से नकार रहे हैं कि यहाँ पे इसमें कोई कम्युनल एंगल है नहीं भाई, ठीक है। हमारे यहाँ पे काफ़ी पहले से चलन है कि भाई अगर बच्चा ठीक से नहीं पढ़ाई कर रहा है तो टीचर एक हाथ लगा देता है, ठीक है। लेकिन सुबह से लेकर एकदम धड़ल्ले से, मतलब जो भी देखे सेलिब्रिटी, सीमा क्या सीमी ग्रेवाल वगैरह पता नहीं सब लगे हुए हैं, ठीक है, एकदम hindu है, देखिए कैसे हिंदुस्तान में अत्याचार किया जा रहा है मुस्लिमों पर, कैसे चल रहा है, ठीक है।
इसमें ये भी आ रहा है कि भाई एक वोट अगर आपने बीजेपी को दिया तो ये मतलब तृप्ता त्यागी जैसे लोगों के लिए ही है, ठीक है। इस टाइप से चलता रहा, ठीक है। उसी के बाद जब ये गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल का जो मामला है वहाँ पे आया, उसमें क्या हुआ कि एक लड़का, hindu लड़का है, उसने वहाँ पे ब्लैक बोर्ड पे Jai Shriram लिख दिया और उसके चक्कर में वहाँ के जो प्रिंसिपल है मुस्लिम है, ठीक है, एक और जो उनके सहायक टीचर है वो भी मुस्लिम है, उन लोगों ने उसको बुरी तरह से पीटा और बंदा वो हॉस्पिटल में पहुँच गया, ठीक है। इस मामले में ये जितने भी बड़ी बड़ी हस्तियाँ हैं, जहाँ पे कि आपको खुलेआम दिख रहा है, खुली आँखों से आपको दिख रहा है कि ये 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 कम्युनल एंगल है, यहाँ पे कम्युनल की एक मतलब उसकी वजह से उसको पीटा गया है, कम्युनल एंगल सरे से दिख रहा है, ठीक है। लेकिन आपका मीडिया, पॉलिटिशियंस, जितने भी लोग हैं सब शांत, ठीक है। सुबह से आ, आ, सुबह से अर्पिता आ, क्या बोलते हैं, सुबह से arrest tripta tyagi ट्रेंड किया जा रहा है, ठीक है। मतलब पुलिस ने वहाँ पे मुजफ्फरनगर के जो पुलिस एसएसपी है उसने वेरी क्या बोलते हैं क्लैरिफिकेशन देने के बाद भी कहा जा रहा है कि भाई उस पर ये साकेत गोखले जैसे लोग हैं वो कह रहे हैं कि बताइए नहीं भाई हमने इस पर लेटर लिखा है, देखिए ऑफिशियल अपने एमपी के उस पर लेटर लिखा हुआ है और उनको कहा है कि भाई इस पर केस किया, इन पे केस एफआईआर की जाए और उसको तुरंत अरेस्ट किया जाए, ठीक है। लेकिन यही यही सारे के सारे लोग, ठीक है, कोई भी कहीं पे भी डिमांड नहीं कर रहा है, एक ट्वीट तक नहीं आती है कठुआ के मामले में, ठीक है, एक एक ट्वीट नहीं है। जबकि इन इस मामले में जो NehaPublicSchool का मामला मुजफ्फरनगर का है उसमें मतलब लगे पड़े हैं, ट्वीट पे ट्वीट, ट्वीट पे ट्वीट, ट्वीट पे ट्वीट किए जा रहे हैं और इसमें एकदम शांत। तो कहीं ना कहीं मतलब ये सोचता हूँ कि क्या ये लोग आ, क्या कहते हैं अपने आप को आईने में देखते नहीं है क्या? हाँ, कभी मतलब आ, एक मोरालिटी का रहता है ना कि हाँ यार कभी तो अपने आप को देखो, कभी तो अपने आप से पूछो कि हाँ भाई जो मैं कर रहा हूँ जैसे कर रहा हूँ क्या वो सही है क्या? हाँ, तो एक तरह से लगता है बहुत ही घिन आती है जो कि अपने आप को कहते हैं कि मैं हम आ, क्या बोलते हैं हम हम जर्नलिस्ट हैं, ठीक है, हम लॉयर्स हैं, हम सेलिब्रिटीज़ हैं, ठीक है, और ये दुनिया में सबको ना सबको एक तराजू पे तौलते हैं कि भाई ये ऐसा है, ये वैसा है, वैसा है, लेकिन कभी अपने आप को ये लोग उस उस हिसाब से तौलते हैं क्या? शायद अगर अपने आप को तौले तो कहीं चुल्लू भर पानी भी मिले तो उसमें भी वो डूब मरना चाहिए इनको, क्योंकि जिस तरह से ये लोग फैलाते हैं जहाँ पे कुछ है नहीं वहाँ पे इस इस तरह से चीज़ें ये लोग फैलाते हैं, ठीक है। तो ये अपने आप में काफ़ी अच्छा नहीं लगता है, ठीक है ना। और और दोस्तों आज के लिए अभी फ़िलहाल के लिए तो अभी बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो कृपया वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसको आगे शेयर भी करें। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।